Hello everyone, good morning and this is doctor Vipan Goyal. So आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा सेट नंबर फाइव 2020 Exams के महत्वपूर्ण जीएस क्वेश्चन, और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal। सो आगे बढ़ते हैं। आप जो है मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाएगी और सारी पीडीएफ मैंने जो पेंडिंग पीडीएफ थी वो मैंने शेयर कर दी हैं। और आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और जीमेल आईडी के साथ जुड़ सकते हैं। जीमेल आईडी के ऊपर अपने डाउट, अपने एग्जाम पेपर मुझे आप सेंड कर सकते हैं। और दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे study iq ऐप के ऊपर, तो आप परचेज कर सकते हैं। एक आता है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसके अंदर हमने सारे एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, चैप्टर वाइज इसके अंदर जो है सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं। और दूसरा है हमारा जीएस कोर्स, जो हमारा थियरी का टॉपिक है, और इसके अंदर हमने सारी चीज़ें थियरी वाले डिस्कस की हैं, polity, history, geography, science, economics and जो आपका इन्वायरमेंट पार्ट, वो सारा का सारा इसके अंदर डिस्कस किया गया है। और इसके अंदर हम डेली दो वीडियोस ऐड करते हैं। और इसको कोर्स को परचेज करने की जो लास्ट डेट है वो कल है, सेवन ऑफ अगस्त। तो आप कोड, ये कोड यूज़ करके आप डिस्काउंट ले सकते हैं जीएस कोर्स के अंदर, और इसके अंदर जो है ईएमआई फैसिलिटी अवेलेबल है, और आप परचेज करें और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएँ। और आप परचेज कैसे करेंगे? Study iq ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी प्ले स्टोर से, या फिर आप नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिंक है उसको डाउनलोड कीजिए। और उसके बाद होम पेज के ऊपर आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स नजर आएगा, व्यू ऑल करेंगे तो आपको दूसरे तीसरे नंबर के ऊपर आपको ये दिख जाएगा जीएस कोर्स, और लास्ट जाके आपको दिखेगा जनरल अवेयरनेस का कोर्स। तो आप परचेज कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो देखिए जी, आज हमारे क्वेश्चन क्या रहते हैं स्क्रीन के ऊपर। Where was the third Buddhist council held? तीसरी बौद्ध परिषद जो है कहाँ पे आयोजित की गई थी? तो पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि बुद्ध भगवान बुद्ध काउंसिल जो है वो वैसे तो छः हुई हैं, बट आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू जो अगर याद रखनी है, हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू याद रखनी है, तो वो आपको चार याद रखनी है, ठीक है। तो पहली जो काउंसिल हुई थी वो राजगृह के अंदर हुई थी, दूसरी वैशाली के अंदर हुई थी, और तीसरी पाटलिपुत्रा के अंदर हुई थी, और चौथी कश्मीर के अंदर हुई थी। तो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल की बात कर रहा है तो आंसर इसमें क्या बनेगा? पाटलिपुत्रा। पाटलिपुत्रा का जो शहर है वो किसने बनवाया था? उदयन ने। Udayan was a king. और एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि पाटलिपुत्रा के अंदर जो इन्होंने काउंसिल करवाई थी वो अशोक ने करवाई थी, अशोक ने। और इस जो है पाटलिपुत्रा की मीटिंग के जो चेयरपर्सन थे वो थे Moggaliputta. Moggaliputta was the chairperson, जिसका दूसरा जिनका दूसरा नाम क्या है? उपागुप्त। और ये वही पर्सन है जिन्होंने अशोक को जो है बुद्ध धर्म में कन्वर्ट करवाया था। और अशोका ने अपने बेटे महेंद्र और बेटी संघमित्रा को जो है सिलोन जाने के आपके श्रीलंका के अंदर जो है बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए भेजा था। सुपर इंपॉर्टेंट, क्लियर। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option. और यहाँ पे ही थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में ही अभिधाम पिटक जो तीसरी बुक है हमारे अभिधाम अभिधाम पिटक अभिधाम पिटक, ठीक है, ये ये जो है बुक जो है कंपाइल करी गई थी इस काउंसिल के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option, Pataliputra.
नेक्स्ट चलते हैं। Who among the following was the first army officer of the independent India to be conferred the rank of the field marshal? निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत का पहला सैन्य अधिकारी था जिसे फील्ड मार्शल के पद से सम्मानित किया गया था? तो फील्ड मार्शल के पद से जिन्हें सम्मानित किया गया था वो थे दैट इज, आपके सैम मानेकशॉ। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Option A is the correct answer, Sam Manekshaw. Dash is the highest peak of the Satpura range. Satpura श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इनमें से? तो वो है दैट इज धूपगढ़। ये आपको Static क्वेश्चन है, ये आप याद करना पड़ेगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है ये है सतपुड़ा रेंज, तो सतपुड़ा रेंज यहाँ पे है और यहाँ पे सबसे ऊंची चोटी है दैट इज धूपगढ़। और एक चीज़ आपको बता दूँ कि सतपुड़ाज और विंध्यास के बीच में एक रिवर बहती है यहाँ पे, दैट इज कॉल्ड नर्मदा। और ये नर्मदा रिवर जो है ये रिफ्ट वैली बनाती है किसके बीच में? सतपुड़ा और विंध्या रेंज के बीच में, ध्यान रखना। और यहाँ पे एक ऑप्शन और बताता हूँ आपको कि यहाँ पे सतपुड़ा और विंध्यास, अगर मैं बोलूँ सतपुड़ा और विंध्या एक जगह के ऊपर मिलते हैं जिसका नाम है अमरकांतक। अमरकांतक जगह के ऊपर सतपुड़ा विंध्यास रेंजेस मिलते हैं। ये है हमारे हिमालयस जो यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन है, यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन। और ये कहाँ से ओरिजिन है इनका? टेथिस सी से, वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर, टेथिस सी से। और ये है हमारे गंजेटिक प्लेन जहाँ पे आपके गंगा रिवर और जो है प्रयागराज का पार्ट है, संगम का पार्ट है यहाँ पे। ये है हमारे ईस्टर्न घाट, ये है हमारे वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट में सबसे ज़्यादा बारिश होती है आपकी साउथ वेस्ट मानसून से। कौन सी? साउथ वेस्ट, यानी कि दक्षिण दक्षिण पश्चिम घटाओं से। और यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट को और क्या कहते हैं हम? सह्याद्रीज भी कहा जाता है। और one more question is there कि साउथ वेस्ट मानसून जब यहाँ पे टकराती है, पर्वतों से टकरा के बारिश होती है, ऐसी बारिश जो पर्वतों से टकरा के हो, होती है तो वो ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है। और हमारे देश में 90% जो बारिश होती है वो ओरोग्राफिक रेनफॉल है। और ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट जहाँ पे मिलते हैं उसको हम क्या कहते हैं? ब्लू माउंटेन्स, जिसे आप कहते हैं Nilgiri mountains. Very very important, clear. तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। चलिए जी आगे। Which of the following is not a natural fibre? प्राकृतिक फाइबर कौन सा नहीं है इनमें से? तो प्राकृतिक फाइबर इनमें से नहीं है, वो है टेरेलिन। याद रखना है क्वेश्चन, Static क्वेश्चन है आपको। Terylene is the correct answer, A option is the right one. But यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है जूट। जूट जो है, जूट के लिए एक रेवोल्यूशन हुआ था, that is golden fibre. Golden fibre, ठीक है, गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन हुआ था। जूट जो है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो होती है वो होती है बांग्लादेश के अंदर, और दूसरे में इंडिया, इंडिया दूसरा नंबर पे है। और इंडिया में अगर पूछा तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा होती है। और one more question is there कि गोल्डन फाइबर इज जूट. अगर आपसे पूछा जाए गोल्डन रेवोल्यूशन, तो गोल्डन रेवोल्यूशन जो था वो था आपका एप्पल के लिए। This is important, clear. तो हॉर्टिकल्चर भी आप कह देते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? That is option A is the correct answer, terylene.
The blood vessel that carry blood from the heart to the various parts of the body. यह रक्त वाहिकाएं जो हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों में जो रक्त लेके जाती हैं उनको क्या कहते हैं? उनको हम क्या कहते हैं? आर्टरीज। धमनियां उनको कहा जाता है, क्योंकि धमनियों के अंदर क्या होता है? प्योर ब्लड होता है। प्योर मतलब ऑक्सीजन वाला ब्लड होता है जो हमारे हार्ट से सभी जगह के ऊपर लेके जाते हैं। और नसें जिसे आप वेन्स कहते हैं, सो वेन्स क्या करते हैं? इम्प्योर ब्लड लेते हैं, इम्प्योर ब्लड। और इम्प्योर ब्लड क्या होता है? पूरी की पूरी बॉडी से ये हार्ट में जाता है, ध्यान रखना। और हार्ट से बॉडी में कहाँ पे जा, कहाँ से जाता है, किसके थ्रू जाता है? आर्टरीज के थ्रू। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? ए ऑप्शन, धमनिया is the correct answer, A option. As per census 2011, which state of India has the lowest sex ratio, that is number of female per thousand males? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंग अनुपात सबसे कम है, यानी हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कम है? तो ये संख्या कम है that is in the that is in the Haryana. ये तो ऑप्शन देखिए आपको पता लग गया होगा, Haryana is the correct answer, A option. अब अगर मैं बात करूं कि हमारे देश के अंदर जो है देश के अंदर जो है हमारे 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो है आ, कितनी पॉपुलेशन आई थी, that is nineteen nine one nine, जो हमारी लोएस्ट सेक्स रेशो थी। वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और अगर आपसे पूछा कि हाईएस्ट बताइए, हाईएस्ट कहाँ पे है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेक्स रेशो कहाँ पे है, तो आपका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में जो है हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशो है, ध्यान रखना, हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशो हम बात कर रहे हैं, क्लियर। ये चाइल्ड रेशो की बात चल रही है, ये चीज़ ध्यान रखना, चाइल्ड रेशो की, क्लियर। और हाईएस्ट जो है वो अरुणाचल प्रदेश में है और हरियाणा में सबसे कम चाइल्ड रेशो है, दैट इज़ 834 है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Option A is the correct one. What is Milinda Panho? Milinda Panho क्या है? एक्चुअली ये एक बुक है, बुक है। इसके अंदर क्या है, मिलिंदा, मिलिंद मतलब कौन है यहाँ पे? मिनांदर, मिनांदर किंग और मिलिंदा भी उसको कहते हैं। इसके क्वेश्चन पूछे गए हैं, और इसके जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो किसको पूछे गए हैं? नागसेन को पूछे गए हैं। और नागसेन ने जो है उत्तर दिए हैं इस, इसके मिनांदर के, उसका पूरा वर्णन मिलिंदा पनो के बुक के अंदर है। और मिनांदर मिलिंदा को जो बुद्ध धर्म में कन्वर्ट करने वाला पर्सन था वो नागसेन था। तो इसका मतलब मिलिंद पनो क्या है? एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer, Buddhist text. Turi Bungal, it's Turi Bengal, Bangla and Pawa, और ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं। ये कौन सी स्टेट के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं? तो आपने पिक्चर देखी पता लग गया होगा कि इनकी पगड़ी वगैरह देख के भी सब चीज़ें पता लगी होंगी। तो ये कहाँ के हैं? That is the Gujarat. So Gujarat के अंदर ये जो हैं आपके जो हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, क्लियर। कपड़ों का पहरावा देख के ही आपको चीज़ों का आइडिया हो जाता है काफ़ी बार। तो, तो ये गुजरात के हैं। और गुजरात के अंदर मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, गुजरात के अंदर एक नेशनल पार्क है, that is called Gir national park, Gir national park. और गिर नेशनल पार्क जो है एशियाटिक लायंस के लिए बड़ा फेमस है, एशिया शेरों के लिए बड़ा फेमस है। Answer is A option, Gujarat.
Which of the following regulate the capital market in India? इनमें से कौन सा संस्थान जो है भारत के पूंजी बाजार को नियमित करता है? कैपिटल मार्केट का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे लॉन्ग टर्म फंड्स की बात होती है, तो यहाँ पे आपके शेयर मार्केट की बात हो रही है और जिसमें आपके शेयर सेल एंड परचेज किए जाएंगे, that is called capital market. तो कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करने वाला जो है वो है SEBI, that is security exchange board of India. Security exchange board of India, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? That is in the Mumbai. Very important, clear. और 1988 के अंदर ये बना था और इसको स्टैट्यूटरी पावर्स यानी कि कानूनी शक्तियां मिली थी, जो स्टैट्यूटरी पावर्स मिली थी वो 1992 के अंदर मिली थी, क्लियर। और अजय त्यागी जो हैं इनके चेयरपर्सन हैं, अजय त्यागी इनके चेयरपर्सन हैं, इनके सेबी के। Very important, clear. अब यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री, वित्त मंत्रालय आता है। वित्त मंत्रालय क्या करता है? Fiscal policy, fiscal fiscal policy ये बनाते हैं, क्लियर। राजकोषीय नीति जिसे हम कहते हैं। IRDAI, that is insurance regulatory development authority of India, जिसके हेडक्वार्टर हैदराबाद के अंदर हैं और ये इंश्योरेंस के लिए काम करती है और स्टैट्यूटरी पावर इनको 1999 में मिली थी। Very very important, clear. और नेक्स्ट है आरबीआई। आरबीआई के headquarter main is in the Mumbai. और आरबीआई कब बना था? 1 अप्रैल 1935 को, according to the government of India act 1934। और आपसे ये भी पूछा जाता कि आरबीआई को बनाने में जो सिफारिशें करी थी वो कौन सा पर्सन था? That is the Hilton Young commission. Hilton Young commission was the जो है कमीशन आया था आरबीआई बनाने के लिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? D option, that is SEBI. Which of the following sites is the largest protected wetland in India? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल भारत का सबसे बड़ा संरक्षित आर्द्र भूमि है? सबसे संरक्षित आर्द्र भूमि है तो ये बात करता है, तो ये है हमारी that is Sundarban, Sundarban delta. Answer is D option. अब मैं आपको बताता हूँ कि जो सुंदरबन है ये एक्चुअली है क्या। ये एक बहुत बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट है और वेटलैंड्स हैं यहाँ पे सुंदरबन मैंग्रोव्स के अंदर। और मैंग्रोव, और one more question is there कि जो आपके सुंदरबन डेल्टा बनता है वो गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर के मिलने से बनता है और मैंग्रोव मैंग्रोव ट्रीज बोले गए हैं और इनकी थोड़ी सी जड़ें क्लियर नहीं है यहाँ पे, बट मैं आपको बता देता हूँ जो ये मैंग्रोव ट्रीज है ना, इनकी जड़ें ऐसे पानी में ऐसे नीचे तक होती हैं। तो ये क्या करते हैं कि इतना सपोर्ट देती हैं कि अगर पानी की जो टाइड्स हल्की सी ज़्यादा तेज भी आई तो ये रूट्स हिलती नहीं हैं और पौधे को सपोर्ट करके रखती हैं, जिससे क्या होगा कि आपकी जो है सुनामी वगैरह नहीं आएगी। क्लियर, ध्यान रखना। और इनके रूट्स जो होती हैं वो उनको हम क्या कहते हैं, न्यूमेटोफोर्स, जो उनके रेस्पिरेशन वगैरह में हेल्प करते हैं, न्यूमेटोफोर्स उनको कहा जाता है। अब यहाँ पे जो है मैंग्रोव फॉरेस्ट के अंदर जो सुंदरबन है, यहाँ पे आपकी इरावड्डी डॉल्फिन भी रहती है, इरावड्डी डॉल्फिन। और 10,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, 4,000 स्क्वायर किलोमीटर इंडियन साइड के ऊपर देखने को मिलता है। बहुत सारे माइग्रेटिव बर्ड्स वगैरह भी आते हैं। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स दिया का स्टेटस है 1987 में, और ये बैरियर है साइक्लोन्स, टाइडल सर्ज जो मैंने आपको बताया है, क्योंकि इनकी रूट्स बहुत ज़्यादा नीचे तक दबी होती हैं। क्लियर।
तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? Sundarban is the correct answer. और यहाँ पे ये वर्ड लिखा हुआ है पुलिकत लेक। पुलिकत लेक कहाँ पे है? पुलिकत लेक जो है आपकी, जैसे आपकी चिलिका लेक जो है, चिलिका लेक जो है आपकी सबसे जो है that is a brackish water, जहाँ पे आपका सबसे नमक वाली झील है ये। और पुलिकत लेक सेकंड नंबर पे आती है और ये है आंध्र प्रदेश में। और जो चिलिका लेक है that is in the Orissa, Chilika lake is in the Orissa. और चिलिका लेक के पास जो है आपके जो टर्टल्स आते हैं that is called olive ridley turtle, जो आपकी नेस्टिंग करते हैं वहाँ पे, olive ridley turtle, very important, clear. और answer okay, one more is Vembanad. Vembanad जो है ये कहाँ पे है? ये लॉन्गेस्ट लेक है, सबसे ज़्यादा बड़ी लंबी लेक है इंडिया के अंदर, और ये कहाँ पे है? इन द केरल, केरल के अंदर है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी आगे, where did Gautam Buddha delivered his first sermon known as the Dharma Chakra Pravartan, that is turning of wheel of law? Buddha Gautam Buddha ने अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था, जिसे धर्म चक्र के नाम से जाना जाता है, जैसे कानून के पहिए का मोड़ना। तो इनको हम क्या कहते हैं? इनको कहते हैं जब पहला उपदेश दिया था that is eight fold pathway, Dharma Chakra Pravartan, और पहला उपदेश दिया था सारनाथ के अंदर। सारनाथ के अंदर इन्होंने दिया था पहला उपदेश। और ये कौन सी लैंग्वेज में? पाली लैंग्वेज में इन्होंने जो है उपदेश दिया था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं कि मैं आपको हिंट देता हूँ कि पहला उपदेश जो दिया था इन्होंने अपने पांच अनुयायियों को दिया था। ये वो हैं जब ये धर्म का रस, रास्ता अपना रहे थे, जो गौतम बुद्ध हैं, और धर्म का सच का जानने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर घूम रहे थे, तो उस टाइम पे पांच अनुयायी इनको मिले थे। वो पांच अनुयायियों के नाम लिख के बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में मुझे कि कौन से पांच लोगों को ये इन्होंने जो है डिलीवर किया था ये पहला सरमन। क्लियर। बाकी बाकी मैं बता देता हूँ, जैसे बोध गया, बोध गया वो इलाका है जहाँ पे इनलाइटनमेंट मिली थी, निर्वाण प्राप्ति इनको मिली थी। क्लियर। और श्रावस्ती, श्रावस्ती यूपी के अंदर है, यहाँ पे मैक्सिमम सरमन, मैक्सिमम उपदेश इन्होंने दिए थे। सांची की अगर मैं बात करता हूँ, सांची स्तूप किसने बनाया था? अशोक ने बनाया था। और यहाँ पे गौतम बुद्ध जी का कोई भी, कोई भी लेना देना नहीं है, बाद में बनाया था सांची के अंदर जो अशोक ने, ठीक है, लेकिन गौतम बुद्ध की लाइफ के अंदर जो है सांची का कोई भी लेना देना नहीं है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option, Sarnath is the correct answer. ये है जी आपका सारनाथ, ठीक है, ये है Sarnath. Which of the following states statements about the Ganymede is not correct? Ganymede क्या है? गैनीमीड जो है एक सैटेलाइट है। ये किसकी सैटेलाइट है? पहले तो ऑप्शन बाद में देखेंगे। सैटेलाइट है, ये किसकी है? जुपिटर की सैटेलाइट है। और वन मोर इज, ये सबसे बड़ी लार्जेस्ट सैटेलाइट है हमारी पूरी के पूरे सोलर सिस्टम की, तो ये आपको ध्यान रखनी है। अगर आपसे पूछा कि सबसे ज़्यादा सैटेलाइट्स किसकी हैं, तो सैटर्न की हैं।
सैटर्न की सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है इस टाइम पे जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जी क्या है, which of the following about the Ganymede is not correct. Not correct पूछा है। It is the only moon known to have its own internally generated magnetic field. बिल्कुल बिल्कुल जी, इनके अंदर आंतरिक रूप से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के लिए जाना जाता है, ये पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। दूसरा है it is the largest natural satellite in the our solar system. ये हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है, ये भी आपका पॉइंट सही है जी, मैंने आपको बताया जुपिटर का है। It is bigger than Mercury, Budh से भी बड़ा है, बिल्कुल सही है ये पॉइंट भी। इट रिवॉल्व्स अराउंड सैटर्न, ये शनि के चारों ओर घूमता है, नहीं, मैंने आपको बताया है ये किसके अराउंड घूमता है, जुपिटर के, बृहस्पति के अराउंड जो है ये घूमता है, तो ये गलत हो गया जी। आपका आंसर क्या बन गया, डी ऑप्शन बन गया। D option is the correct answer, क्योंकि इन्होंने पूछा था कि नॉट करेक्ट पूछा था, तो D is the correct answer, D option. Next ji, corundum is the ore of, जो कोरंडम है ये किसकी ओर है, ये ओर है एल्यूमिनियम की। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एल्यूमिनियम की, और एल्यूमिनियम की एक और ओर है that is called bauxite. Super important. Aluminium वो मेटल है जो हमारी धरती के अंदर अर्थ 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 क्रस्ट के अंदर जो है सबसे ज़्यादा मिलने वाली मेटल है। सबसे ज़्यादा जो अर्थ क्रस्ट के अंदर मिलता है वो ऑक्सीजन, दूसरे नंबर पे सिलिकॉन और तीसरे नंबर पे जो है आपका एल्यूमिनियम मिलता है। अगर अगर पूछा कि दूसरी बड़ी दूसरी मेटल बताओ जो अर्थ क्रस्ट के अंदर मिलती है तो वो आयरन होती है, लेकिन पहली एल्यूमिनियम है। और यहाँ पे आयरन वर्ड लिखा गया है। आयरन की अगर मैं ओर की बात करता हूँ तो आयरन की ओर्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में पूछ भी ली जाती हैं। और हेमेटाइट है, लेमेनाइट है, साइड्राइट है, कॉपर पाई सॉरी हेमेटाइट है, लेमेनाइट है, साइड्राइट है और आयरन पायराइट है, जिसे हम फूल्स गोल्ड के नाम से भी जानते हैं, एफ ई एस टू के नाम से भी आप जानते हो। मैग्नेटाइट भी इसकी ओर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, D option, aluminium is the correct one. Buddha means, Buddha word का मतलब क्या है? बुद्ध वर्ड का मतलब है जैसे ये बुद्ध भगवान बैठे हैं, इनके चारों ओर देखिए दिव्य ज्योति आपको नजर आ रही है, दैट इज कॉल्ड इनलाइटेनमेंट, जिन्हें आप कहते हैं निर्वाण प्राप्ति होना, वो होता है दैट इज बुद्ध। और बुद्ध भगवान का जब जन्म हुआ था तो इनकी माता ने सपना देखा था और uh, जो देखा था कि बुल यानी कि सांड के ऊपर बैठा लोटस पकड़ा एक बच्चा आ रहा है, तो ये दोनों चीज़ें जो हैं बुद्ध भगवान के लिए जुड़ जाती हैं। और आंसर इसमें क्या बनेगा, A option is the correct answer, very very important. The spies during the Sangam age was also known as, जो संगम उम्र के दौरान जासूस थे उनको क्या किस नाम से जानते थे? मैं आपको सारे बता देता हूं। और ये देखिए ये इंपॉर्टेंट जो है आपकी ऑफिशियल्स जो हैं आपके उस टाइम पे संगम एज में थे। मिनिस्टर को हम क्या कहते थे, इट्स चार। प्रीस्ट को हम क्या कहते थे? इट्स अंथानर। इन्वॉय, इन्वॉय मतलब देखिए मिनिस्टर मतलब मंत्री, प्रीस्ट मतलब क्या हो गया? पुजारी। इन्वॉय मतलब जब आप, आप दूसरे देशों में जाते हैं तो उसको हम थुथर कहते थे। मिलिट्री कमांडर्स जो आपके सेना के कमांडर्स होते थे उनको सेनापति कहते थे। एंड स्पाइस को हम क्या कहते थे? ओरार कहते थे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया? स्पाइस मतलब क्या हो गया? ओरार। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन, ओरारस क्या कहा जाता था। C option is the correct answer. अब मैं आपको बताऊंगा कि जो संगम एज है वो तीन ए तीन चीज़ों से जुड़ता है, चोल वंश से, चेरा वंश से और पांड्या वंश से। तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए, क्लियर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे यहाँ पे देखिए जी क्या है, यहाँ पे जो है संगम होता था और संगम हमारे जो है तीन हुए हुए हैं। और ये संगम होता गया था तमिल पोइट्स जो होते थे, तमिल कवि, उनका एक संगम होता था। और इसके अंदर तीन संगम हुए हुए हैं। और पहला संगम जो हुआ था मदुरई में हुआ था, तीसरा भी मदुरई में हुआ था और दूसरा संगम हुआ था कपाटपुरम में। कपाटपुरम में एक बुक लिखी गई थी जिसका नाम था तोलका पीएम। तोलका पीएम जो लिखी गई थी तोलका पीआर ने लिखी थी और ये हमारी पहली तमिल लिटरेचर है, पहली तमिल लिटरेचर जो लिखी गई थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और यहाँ पे मदुरई वर्ड यूज़ किया था हमने। मदुरई वो जगह है जहाँ पे गांधी जी ने अपने जो है हाफ नेकेड हुए थे, यानी कि धोती के ऊपर रह गए थे सिर्फ, यानी कि अपर जो शर्ट थी उन्होंने उतार दी थी वहाँ पे। और मदुरई को हम कहते हैं सिटी ऑफ फेस्टिवल्स भी कहा जाता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन और R is the correct one. चलिए जी आगे, the Pallava Chola style of architecture is commonly known as. वास्तुकला की पल्लव चोल शैली के सामान्यतः किसे कहा जाता है? तो ये होता है that is Dravid. Dravid style को हम कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी जो राम मंदिर की बात हो रही है, राम मंदिर की, ठीक है, तो राम मंदिर जो अयोध्या के अंदर बनने वाला है तो वो नगर स्टाइल के अंदर देखने को आपको मिलेगा। जितने भी नॉर्थ इंडिया के अंदर हैं आपके मंदिर वो सारे नगर स्टाइल में हैं, लेकिन द्रविड़ स्टाइल में सारे साउथ इंडिया के आपके टेम्पल्स हैं। और पल्लव चोल स्टाइल जो है आपका साउथ इंडिया का है और द्रविड़ स्टाइल के अंदर देखने को आपको मिलता है। अब बात करेंगे कि द्रविड़ स्टाइल होता क्या है, तो इस तरीके से होता है। यहाँ पे आप जब कहेंगे कि यहाँ पे जो मेन एंट्री है, ठीक है, और मेन एंट्री यहाँ पे शो नहीं की गई, उसको हम क्या कहते हैं, गोपुराम कहते हैं। मेन एंट्री को क्या कहते हैं हम, गोपुराम कहते हैं। और यहाँ पे देखिए जी एक है विमाना। विमाना का मतलब क्या होता है, ये एक ऐसी शेप है जो टेम्पल की एक टावर जैसी शेप होती है इस तरीके से, और जहाँ पे आपका स्टेप्ड यानी कि ऐसे स्टेप बने होंगे इसमें, इसके अंदर, और ये पिरामिड शेप का देखने को आपको मिलता है, पिरामिड का, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहाँ पे है शिखर, ये है ऊंची चोटी जो है शिखर, इस तरीके से आपको देखने को आपको मिलेगा। और शिखर जो होता है ये क्राउनिंग एलिमेंट होता है टॉप के ऊपर जो आपके टेम्पल के ऊपर है। और ये जो है ऑक्टागोनल होता है, ये ऑक्टागोनल, ऑक्टागोनल क्यूबिक शेप का देखने को आपको मिलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, that is Dravid, Dravid style of जो है आर्किटेक्चर है। चलिए जी, the largest standing army of the Sultanate directly paid by the state was created by, राज्य द्वारा सीधे भुगतान किए गए सल्तनत की सबसे बड़ी स्थायी सेना किसके द्वारा बनाई गई थी? तो ये पर्सन है जिन्होंने जिन्होंने जिनको दूसरा सिकंदर के नाम से जानते हैं और जिन्होंने मंगोल इन्वेजन सबसे ज़्यादा देखने को आपको मिले थे। मंगोल्स ने सबसे ज़्यादा अटैक इनके टाइम पे किया था और वो हैं अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी का ओरिजिनल नेम क्या है? अली गुरशप। अली गुरशप इनका जो है ओरिजिनल नेम है। और इन्होंने जो है बहुत सारी चीज़ें करी थी अपने टाइम के ऊपर, जैसे कि फॉर एग्जांपल स्टैंडिंग आर्मी खड़ा करना और उनको कैश में पैसे देना, और इन्होंने दाग सिस्टम, दाग सिस्टम यानी कि ब्रांडिंग ऑफ फोर्सेज और चेहरा, चेहरा और हुलिया जिसमें हम रो, रोल को लगाते हैं, रोल नंबर वन टू थ्री इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से सोल्जर्स का लगता था। और शाहने मंडी, शाहने मंडी नाम की भी एक पोस्ट तैयार करी थी। शाहने मंडी क्या थी, जिसमें आपके कोई भी पर्सन जो है मार्केट, मार्केट के अंदर अगर कंट्रोल, मतलब मार्केट के अंदर कोई भी बेईमानी हो रही है तो ये संभाले, संभालता था, ठीक है। और ये पहला ऐसा अलाउद्दीन खिलजी पहला दिल्ली का सल्तनत था जिसने लैंड को मेज़र किया और जो कैश लिया, लैंड रेवेन्यू लिया, वो कैश में लिया, क्योंकि सारे पैसे कैश में ये करता था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। इल्तुतमिश की बात करूं तो इनको हम बोलते हैं real founder of the, real founder of the Delhi Sultanate, क्योंकि स्टार्ट किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट किया था, लेकिन राजधानी दिल्ली को बनाया और दिल्ली सल्तनत को आगे बढ़ाने वाला पर्सन कौन था? इल्तुतमिश था। और इल्तुतमिश को हम जो है father of tomb building in India भी कहते हैं। इल्तुतमिश को हम कहते हैं स्लेव ऑफ द स्लेव भी कहते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक की अगर मैं बात करता हूं तो इनको वाइजेस्ट फूल कहते हैं। और सिकंदर लोदी की बात करी जाए तो सिकंदर लोदी ने आगा, आगरा का शहर बनवाया था। और one more question is there कि यहाँ पे जो सिकंदर लोदी हैं इनको निज़ाम खान भी इनको कहा जाता है। लोदी वंश जो था ये एक ऐसा वंश था जो पहली अफगान डायनेस्टी थी जो हमारे इंडिया के ऊपर जिन्होंने जो है रूल किया था, फर्स्ट अफगान डायनेस्टी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option is the correct answer, Alauddin Khilji. The Nawab of Awadh who was appointed the Wazir of the Mughal Empire was. Awadh के नवाब जिन्हें मुगल साम्राज्य का वजीर नियुक्त किया गया था वो कौन था? ये जो अपॉइंट किया गया था ये कौन थे? That is Saadat Khan. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। सादत खान जो है पहले वजीर थे और पहले नवाब थे जो आपके नवाब ऑफ अवध जो है ये अपॉइंट किए गए थे और वजीर ऑफ द मुगल एम्पायर था। ठीक है, ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और ये सादत खान है और उसके बाद सादत खान को जो है इन्होंने सुसाइड कर लिया था क्योंकि इनको नेम ऑनर वगैरह नहीं मिल रहा था। उसके बाद जो आए थे सफदर गंज, सफदर जंग जो हैं आए थे और बाद में आपको इतना ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पहले सादत खान उसके बाद सफदर जंग, बस ये याद रखिए वज़ीर थे। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा।
When did the company lose its monopoly of the Indian trade with which, which was open to the all the Britains? Company ने भारतीय व्यापार के अपने एकाधिकार को कब खो दिया था? जब ब्रिटेन के लिए सब कुछ खुला था। तो ये किया था 1813 के अंदर, 1813 के अंदर। वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। 1813 के एक्ट को हम क्या, जो चार्टर एक्ट ऑफ 1813 है, जिसमें एक लाख रुपया सालाना खर्च करने के लिए बोला गया था कि इंग्लिश इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर हम खर्च करेंगे। जो क्रिश्चियन पंडित, क्रिश्चियन मिशनरीज जो इंडिया में आए थे धर्म का प्रचार करने, वो भी इसी टाइम देखने को आपको मिले थे। और 1853 की बात करूं तो यहाँ पे आईसीएस की एग्ज़ाम की सेवा, सिविल सेवाओं की जो परीक्षा है वो आपकी इंडिया में भी देखने को मिली थी। 1813 की बात करूं तो गवर्नर जनरल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया था। Governor general of Bengal, governor general of Bengal को जो है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन बने थे? Lord William Bentinck. William Bentinck was the first governor general of India in the 1833। और 1793 की अगर मैं बात करता हूं तो जो गवर्नर जनरल था आपका बंगाल का, उसके पास सुपीरियर पावर थी एक, in the case of Madras and the Bombay. Madras और बॉम्बे के गवर्नर से सबसे ज़्यादा पावर किसके पास थी? Governor of governor general of Bengal के पास, ठीक है। और आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? 1813 is the correct answer, very very important. Next question है, which of the following was the chief organiser of the revolt of the 1857 in Bihar? Bihar में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के मुख्य आयोजक निम्नलिखित में से कौन थे? बिहार के अंदर जो किया गया था, actually Jagdishpur was the place. Bihar में जगदीशपुर वॉज द प्लेस जहाँ पे ये रिवोल्ट की बात करी गई थी। उसमें दो लोग थे, कुंवर सिंह एंड अमर सिंह, लेकिन चीफ ऑर्गेनाइजर कौन थे? That is B option, that is Kunwar Singh जो है मेन थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि फॉर एग्जांपल लखनऊ में हुआ था, लखनऊ में बेगम हजरत महल थी, कानपुर में नाना साहिब थे, तांत्या टोपे थे, झांसी के अंदर रानी लक्ष्मीबाई थी, बिहार के अंदर मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो these were the main. And Delhi के अंदर कौन था? बहादुर शाह जफर था, जो लास्ट मुगल किंग था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? B option, Kunwar Singh is the correct one. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन, और इस लेक्चर की पीडीएफ आपको dr vipan goyal के नाम से टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाएगी। बाकी आप डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर मुझसे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। और प्लस दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे, आप परचेज कर सकते हैं। जीएस कोर्स जो हमारा थियरी कोर्स है आप परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपके पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब कुछ डिस्कस किया हुआ है। और जनरल अवेयरनेस का कोर्स जिसमें हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पे GS gk का पार्ट रहता है, तो आपको दोनों कोर्सेज आपको हेल्प करेंगे, तो आप जो प्रिपेयर कर सकते हैं मेरे कोर्सेज के साथ। और इसको परचेज करने की लास्ट डे है सेवन ऑफ अगस्त, जिसमें आप कोड यूज़ करके डिस्काउंट ले सकते हैं। और अब बात यह है कि आपको परचेज कैसे करना पड़ेगा, तो study iq ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिंक है उससे डाउनलोड कर लो। तो आप क्या करेंगे, बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे तो यहाँ पे व्यू ऑल का बटन दबाएंगे, तो इसमें आपको तीसरे चौथे नंबर पे आपको दिख देगा जीएस कोर्स, और लास्ट पे जाके दिखेगा जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसमें हम चैप्टर वाइज चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। क्लियर? अगर फिर भी कोई डाउट हुआ तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। और लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.